स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा, मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश। और आज आपके सामने तीन मुद्दे। नई संसद में सिर्फ मोदी मोदी मोदी, ना विपक्ष न राष्ट्रपति। मुद्दा नंबर दो, क्या विदेशों में एनआरआईज के सामने रैली करके और क्या इस मुद्दे को भारतीय जनता पार्टी चुनावी मुद्दा बनाने जा रही है? मुद्दा नंबर तीन जो हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं कि जिस 2000 रुपए के नोट के बारे में यह कहा जा रहा था कि वो भ्रष्टाचार और काले धन पर सर्जिकल स्ट्राइक है, अब उसे वापस लिया जा रहा है और उसे भी भ्रष्टाचार पर सर्जिकल स्ट्राइक बताया जा रहा है। हो क्या रहा है, इसके पीछे का खेल क्या है? शुरुआत हम करना चाहेंगे नई संसद के उद्घाटन वाले विवाद को लेकर। यह उद्घाटन हो रहा है 28 मई को, जो कि विनायक दामोदर सावरकर की जन्म शती है। वो व्यक्ति जो भारत छोड़ो आंदोलन के खिलाफ था, वो व्यक्ति जिसने 12 बार अंग्रेजों से माफी मांगी थी, वो व्यक्ति जिसमें गांधी, नेहरू, पटेल से कोई समानता नहीं थी, जिसने सुभाष चंद्र बोस की आईने का विरोध किया था। मगर सबसे बड़ा मुद्दा, प्रधानमंत्री इसका उद्घाटन कर रहे हैं, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को बुलाया तक नहीं गया है। ये हो क्या रहा है? क्या इस खबर का पंच? शुरुआत करना चाहेंगे उर्मिलेश जी के साथ।
अभिसार, मैं समझता हूं कि यह अनपार्लियामेंट्री है और बिल्कुल अलोकतांत्रिक और संवैधानिक है कि भारत की Parliament को, नई Parliament को इनॉग्रेट किया जा रहा है और उसमें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को बुलावा नहीं है, वाइस प्रेसिडेंट को बुलावा नहीं है, अपोजिशन को के सामने ऐसी शर्तें लगाई गई हैं कि अपोजिशन आ नहीं सकता। तो ये मैं समझता हूं कि भयावह है और ऐसा बिल्कुल हरगिज नहीं होना चाहिए।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, मेरा साफ मानना है कि यह घटना भारतीय लोकतंत्र के लिए बेहद शर्मनाक है। इसमें जिस तरह से बाकी सब लोगों को और खासतौर से राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति को बाहर किया, वह एक बड़ा संकट है। और उससे बड़ा संकट यह है कि इसे बड़े हिंदू उत्सव में तब्दील करने के लिए सेंगोल को जिस तरह से ला रहे हैं, जिस तरह से उसके पीछे, उसके आगे और पीछे पूरी बैटिंग हो रही है और बताया जा रहा है कि अब यहां से भारत बदल जाएगा, यानी संविधान पर खतरा और तगड़ा हो रहा है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
मैं ही मैं हूँ, दूसरा कोई नहीं, किसी और की मुझको जरूरत क्या, मैं तो खुद से प्यार जताऊं। Modi जी की इस वक्त यही स्थिति बनी हुई है और कहीं ना कहीं यही भारतीय जनता पार्टी की राजनीति है। एक व्यक्ति और उसका महिमा मंडन ऐसा करो कि उसके सामने संसद भी बौनी पड़ जाए, राष्ट्रपति जो कि इस देश की सबसे ऊँचे संवैधानिक पद पर हैं वो भी बेमानी हो जाएँ, और ये कहीं ना कहीं देश की संवैधानिक मान्यताओं का अपमान है। आगे भी यही होगा, Modi जी के बाद फिर कोई नेता आएगा और यही भारतीय जनता पार्टी की सियासत का चरित्र है। चलिए इस मुद्दे को आगे बढ़ाते हैं। वाकई एक तरह से अहम ब्रह्मास्मि वाला भाव है कि मैं ही मैं और कोई नहीं। और दुख की बात यह है कि फिर आप Amit Shah एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करते हैं कि भाई हमने तो सबको बुलाया है। मतलब आप कहकर भी एक तरह से थोड़ी शर्मिंदगी वाला भाव होना चाहिए कि लगातार संवैधानिक मान्य को, मान्यताओं को इस तरह से रौंदा जा रहा है।
और आप देखिए कि जो इसका निमंत्रण है वो ऐसा लग रहा है कि लोकसभा कुछ प्रोग्राम कर रही है, है ना।
हम्म
मतलब शर्मनाक है कि प्रधानमंत्री जी देश को समर्पित करेंगे in the august presence of कौन, बिरला जी, और वो जा भी रहा है लोकसभा सेक्रेटेरिएट से, मानो राज्यसभा है ही नहीं।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि ये जो सारा का सारा खेल है और जिस तरह से सेंगोल के इर्द गिर्द पूरा का पूरा वितान रचा जा रहा है कि किस तरह से इसे नेहरू ने, क्योंकि यहाँ पर भी वो अपनी पुरानी खुन्नस को निकालने में पीछे नहीं रहे अभिसार, बता रहे हैं कि नेहरू ने जो अपमान किया था इस पूरे राजदंड का, उसे स्थापित किया जाएगा।
हम्म। हम्म।
और जो टूल किट जारी हुआ है, गलती से रिलीज हो गया पहले, उससे भी पता चल रहा है कि भाजपा आईटी सेल की क्या तैयारी है, कि सारा का सारा ये बता रहे हैं कि भारत अब दरअसल 2024 से पहले ही हम हिंदू राष्ट्र में प्रवेश करा रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये सारी तैयारी तमाम धर्मों के दरकिनार करते हुए, विपक्ष को बिल्कुल आउट करते हुए, और जैसा आपने कहा अभिसार, सबसे शर्म की बात है कि आपने राष्ट्रपति पहली बार एक आदिवासी महिला को बनाया, कुछ तो सम्मान करते, लेकिन यहाँ इसलिए उनको नहीं बुलाया गया क्योंकि वैदिक मंत्रोच्चार होगा और उस वैदिक मंत्रोच्चार का पूरा लाभ सिर्फ Modi जी ही लेना चाहते हैं।
हम्म। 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 उर्मिलेश जी, Congress की इसमें प्रतिक्रिया आई है जिसमें जयराम रमेश ने कहा है कि राष्ट्रपति Droupadi Murmu जो हैं वो देश की जो सबसे बड़ी जुडिशियल कैंपस है झारखंड में, रांची में, झारखंड हाईकोर्ट कॉम्प्लेक्स को इनॉग्रेट कर रहे हैं।
हाँ जी।
ये स्वर्णिम मौका था कि Droupadi Murmu जो कि आदिवासी पृष्ठभूमि से आती हैं वो इसका चेहरा बनती, मगर एक व्यक्ति खुद में इस कदर डूबा हुआ है अपने करिश्मे में, अपने सोच में, कि ना उसे संविधान की परवाह है, ना देश के संवैधानिक मान्यताओं की और ना देश की राष्ट्रपति की ही।
देखिए, पहली बात तो इसलिए Droupadi Murmu जी को इसे इसका इनॉग्रेट इसको करना चाहिए था क्योंकि भारत की संसद किससे बनती है?
हम्म।
भारत की संसद तीन घटकों से बनती है, लोकसभा, राज्यसभा और स्वयं राष्ट्रपति।
हम्म।
ये तीन मिलकर भारत की संसद का निर्माण करते हैं, पहली बात। दूसरी बात कि जो भारत का प्रधानमंत्री है वो कौन है? भारत का प्रधानमंत्री जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होता है, सांसद, उसी में से एक को प्रेसिडेंट चुनते हैं। किसके जरिए? जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है पार्लियामेंट्री पार्टी की, उसके जरिए।
हम्म।
तो ऐसे में प्रधानमंत्री का दोनों सदनों को इनॉग्रेट करना, उनकी बिल्डिंग को इनॉग्रेट करना, नई बिल्डिंग को, ये बिल्कुल अनडेमोक्रेटिक है, अनपार्लियामेंट्री है। इसीलिए मैं कह रहा हूं भारत की संसद का अगर नई संसद बनी, पहली चीज तो बननी नहीं चाहिए थी, उस पर हम बाद में आएंगे, लेकिन इसको इनॉग्रेट करने के लिए जो सर्वोत्तम व्यक्ति थी वो Droupadi Murmu जी थी, क्योंकि वो देश की राष्ट्रपति हैं, उन्हीं के नाम से ये देश चलता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आकाशवाणी दूरदर्शन का भी अगर चेक आप थामते हैं ना, कोई पैसा लेते हैं तो लिखा रहता है भारत के राष्ट्रपति आपको ये सुपुर्द करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरी बात यह है कि जब आप देखते होंगे कि लोकसभा का जब सेशन चलता है, Parliament का जब सेशन शुरू होता है पहला, तो उसको कौन शुरू करता है?
पहला सेशन जो होता है जी,
बिल्कुल।
राष्ट्रपति के अभिभाषण से, और उसके बाद राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद का प्रस्ताव पेश किया जाता है सत्ताधारी दल से, और उस पर प्रधानमंत्री अंत में अपना जवाब देते हैं।
बिल्कुल।
और यहां पर प्रधानमंत्री स्वयं ही इनॉग्रेट कर रहे हैं। मुझे लगता है कि ये पूरी भारत की संसदीय परंपरा का घोर उल्लंघन है, अपमान है।
मैं ये
पहली बात।
आर्टिकल
एक
समझना चाह मैं मैं समझना चाहता हूं, नहीं नहीं, मैं समझना चाहता हूं।
79, मैं खाली यहाँ इतने में खाली आर्टिकल 79 जो देश का संविधान है, आर्टिकल 79 में बिल्कुल साफ लिखा है कि किस तरह से जो जिसका जिक्र उर्मिलेश जी कर रहे हैं, ये सारा विभाजन सब चीजें लिखी गई हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
यानी ये जो उद्घाटन है ये आर्टिकल 79 को धता बताकर उसका दरकिनार करके किया जा रहा है।
हम्म। मैं मैं यहां पर एक और चीज यहां पर चर्चा करना चाहता हूं। ओवैसी ने एक दिलचस्प बात कही है। उन्होंने कहा कि देखिए राष्ट्रपति भी एग्जीक्यूटिव का हिस्सा है, तो राष्ट्रपति को भी नहीं करना चाहिए था उद्घाटन, स्पीकर को करना चाहिए था। आप इस तर्क से इत्तेफाक रखते हैं?
देखिए, ये हाँ, मैं मैं बता मैं बता रहा हूँ, ये ओवैसी साहब जो हैं बैरिस्टर हैं, पढ़े लिखे आदमी हैं, लेकिन ये राजनीतिक आदमी हैं।
हम्म हम्म हम्म
ये दरअसल सरकार को ये दिखाना चाहते हैं कि हम अपोजिशन के साथ नहीं हैं, ठीक है।
हम्म
जो ब्रॉडर अपोजिशन यूनिटी इवॉल्व हुई है उससे अपनी दूरी बनाए रखने के लिए, और जो उनकी सत्ताधारी दल से जो गलबहियां लगती रहती हैं चुनाव के दौरान, उस उस धारा को मेंटेन करने के लिए, एक तरह से उनको खुश करने के लिए, संतुष्ट करने के लिए वो ये नया आर्गुमेंट दे रहे हैं।
हाँ हम्म हम्म
इस आर्गुमेंट में कोई दम नहीं है। इसको ये पार्लियामेंट्री जो हमारा प्रोसीजर है, जो जो हमारा पार्लियामेंट्री जो नियमावली है, उसमें ये कहीं उसमें फिट नहीं बैठता, पहली बात है।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
और
भाषा भाषा मैं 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 जरा अब इसका जो एक दूसरा पहलू है कि आप उद्घाटन कर रहे हैं 28 मई को, जो कि सावरकर की जन्मशती है।
जी जी।
अब आज सुबह अगर आपने प्रधानमंत्री के भाषण को सुना होगा जब वो लौटे थे विदेशी यात्रा से, तो उन्होंने कहा कि मैं जब जापान गया था और वहाँ पर जब Mahatma Gandhi की मूर्ति का अनावरण हुआ था तो हम सबके लिए कितने फख्र की बात है, मगर आप Mahatma Gandhi की आत्मा को, उनकी सोच को आहत कर रहे हैं एक ऐसे व्यक्ति के जन्मदिन पर इसका उद्घाटन करके जो कानून के कटघरे में था जब Mahatma Gandhi की हत्या की गई थी।
जी।
नहीं तो क्या मजाक बना रहे हैं?
पूरा पूरा का पूरा मामला था। हाँ, पूरा का पूरा मामला था जी।
नहीं मैं नहीं मैं चुनौती देना चाहता हूं प्रधानमंत्री को कि क्या सावरकर या गोडसे की मूर्ति का अनावरण होगा?
और जी।
क्या देश आपकी इज्जत करेगा कि अगर आप अगर आप उन्हें अपने मैस्कट के तौर पर पेश करेंगे?
हम्म। हाँ, और देखिए कि ये बात वो विदेश में करते हैं और यहाँ भाजपा आईटी सेल के जो मुखिया हैं अमित मालवीय जी, वो बताते हैं कि कितना पावन दिन है जिस दिन ये इसका, भाई आपको और हमको सबसे पहले जो खबर है 28 तारीख वाली, इसका भाजपा के लिए क्या महत्व है, इसको छुपाया भी नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने कहा कि देश के सबसे बड़े सपूत के याद करते हुए इस दिन को ये संसद को उद्घाटन किया जा रहा है।
हम्म।
तो मुझे लगता है ये जो दोहरा चरित्र है कि आप विदेश में जाके तो Mahatma Gandhi की बात करते हैं और देश में आके उनकी हत्या का आरोप जिन पर लगा था, पूरी साजिश रचने में जिसका आरोप लगा था, आप उस व्यक्ति के बारे में बात करते हैं और पूरा का पूरा माहौल बनाते हैं।
हम्म।
जिस तरह से सोशल मीडिया में भरा पड़ा है सावरकर के इर्द गिर्द, सारी बहस डाइवर्ट हो रही है, मूल मुद्दे पे बात करने के बजाय कभी राजदंड पे बात हो रही है और कभी सावरकर जी ने कितना योगदान दिया, कितना तपस्या की, कैसे कैसे हुआ, ये सारा संदेश बिल्कुल साफ है जो मैंने पहले कहा, वो
हम्म। हम्म। हम्म।
और
दरअसल एक दूसरे तरफ देश को ले जाना चाह रहा है।
ठीक है, ठीक है।
और सावरकर जिनकी जयंती है उस दिन, वो हमें नहीं भूलना चाहिए कि Mahatma Gandhi इस देश के राष्ट्रपति, उनकी नृशंस हत्या के एक आरोपी रहे हैं।
जी जी जी।
और वो टेक्निकल आधारों पर उस पूरे मुकदमे में दंड पाने से वंचित हो गए, वो मुक्त हो गए टेक्निकल आधारों पर, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी थी, अगर आप कपूर कमीशन की रिपोर्ट देखिए और बहुत सारे और जो बहुत सारे और एविडेंसेज हैं, तो वो साक्ष्य जो कुछ थे वो नहीं फिट बैठ पाए और इसलिए उनको उनकी रिहाई हो गई थी।
हम्म। हम्म। ठीक है, ठीक है, ठीक है। हम्म।
लेकिन नाथूराम गोडसे से और इनका भी जो जो वी डी सावरकर हैं, इनके जो रिश्ते हैं वो तो सभी उसके लिए कोई डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं है।
ठीक है। अच्छा, मुद्दे पे हम दोबारा आते हैं। आ, हम बात कर रहे थे, चूंकि आपने उस चीज का जिक्र किया, मैं बताना चाहूंगा दर्शकों को कि वो टूल किट दरअसल क्या है जिसका जिक्र भाषा कर रही थी। कल अचानक एक वीडियो जो है वो गलती से ट्वीट हो जाता है अमित मालवीय और भाजपा सोशल मीडिया की एक और सदस्य हैं प्रीति गांधी, उनके द्वारा। वो वीडियो तीन चार मिनट का है, उसके अंदर कई खांचे जो थे वो काले थे, यानी ब्लैक थे। उन खांचों में यह लिखा था कि प्रधानमंत्री जो है बहुत ही चिंतन भरी मुद्रा में हैं, प्रधानमंत्री सिर झुकाकर चल रहे हैं।
चिंतनीय मुद्रा में है।
यानी कि जो चीज हुई नहीं उसका जिक्र पहले से उस वीडियो में था। बस बस हाँ बिल्कुल, बस तस्वीरें बस तस्वीरें बाद में लगा दी जाती हैं।
राजदंड का भी था कि राजदंड को देख रहे हैं, राजदंड के पास खड़े हैं।
भाषा इससे पता चलता है कि ये जो सरकार है वो सिर्फ प्रचार पे चलती है, सिर्फ फर्जी प्रचार पर चलती है, मेडअप प्रचार पर चलती है, इवेंटबाजी पे चलती है।
जी, मतलब देखिए ना कि सारा जो टूल किट है और इसके लिए किसी ने कोई बोला भी नहीं कि कुछ गड़बड़ी हुई।
हम्म
उन्होंने कहा कि ठीक है ये भी पब्लिक डोमेन में आ जाए। तो मुझे लगता है इस समय पूरी बेशर्मी के साथ खेल हो रहा है।
हम्म
सावरकर को लेके कोई शर्म हया की बात नहीं है कि भाई आप ऐसे शख्स को ऐसे शख्स को याद कर रहे हैं, स्थापित कर रहे हैं नई संसद के दिन।
हम्म
बहुत छोटी बात नहीं है अभी सर कि आप नई संसद का उद्घाटन उस दिन कर रहे हैं जिस दिन सावरकर जैसा शख्स पैदा हुआ, और आप ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि अब नई सरकार संसद सावरकर की दिशा में जाएगी और मोदी जी उसको लीड करेंगे, और मोदी जी की लीड करने वाला जो टूल किट है वह क्या होगा, कैसे उसमें फोटो ऊपर से नीचे तक जाएगी, ये मुझे लगता है एक गंभीर सवाल है।
बिल्कुल। हम्म हम्म जी। ठीक है, एक बहुत त्वरित प्रतिक्रिया, फिर मैं अगले विषय की ओर करता हूं।
और एक एक जी जी और इसमें जो सेंगोल का मामला है उसके उसको लोकसभा में रखने के के बारे में या पार्लियामेंट के किसी महत्वपूर्ण जगह पर स्थापित करने का मामला, ये बहुत ही भयानक है और ये हमारी पूरी ट्रेडिशन के खिलाफ है, क्योंकि हमारे देश में आज़ादी के बाद से ही जो अशोक चिन्ह है, चार सिंहों वाला अशोक चिन्ह जो बुद्धिज्म का प्रतीक है और सारनाथ की जो अनुकृति है वो स्थापित रूप से भारत का राज प्रतीक है, राष्ट्रीय प्रतीक है।
हम्म
वो आप देखिए भारत की लोकसभा में, भारत के हर जगह वो दिखाई देता है। ऐसी स्थिति में एक दूसरे प्रतीक चिन्ह को ले जाना राजदंड के रूप में ही सही, ये बिल्कुल गलत है और हमारी महान ट्रेडिशन का अपमान है।
हम्म वो एक और विज्ञापन है
इसको हरगिज रोका जाना चाहिए।
खाली एक चीज
उर्मिलेश जी, एक और विज्ञापन है बल्बों का कि सारे घर के बदल डालूंगा। मोदी जी इसी सोच के साथ जो आए हैं। चलिए अब हम रुख करते हैं आज के दूसरे विषय का। प्रधानमंत्री विदेश यात्रा पर थे। जब पापुआ न्यू गिनी के राष्ट्रपति उनके पांव पड़ते हैं तो उसे एक महान मौका बताया जाता है। सिडनी में वो एनआरआईज की बैठक को संबोधित करते हैं। कहने को वो सिर्फ एक चुनावी रैली है जिसमें पैसा खर्च किया गया, लोगों को भर भर के चार्टर्ड विमान में लाया गया, बसों में लाया गया, मगर उसे भारत की अस्मिता के साथ जोड़ दिया जाता है। अगर ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री वहां बैठा है तो वो इसलिए बैठा है क्योंकि वो जानता है कि ऑस्ट्रेलिया में भारतीय एक बहुत जबरदस्त वोट बैंक है, मगर उसे देश की आन बान शान के साथ जोड़ा जा रहा है। क्या है इस खबर का पंच? भाषा बताएं।
अभिसार, जिस तरह से जी सेवन से लेकर सिडनी तक की यात्रा में पूरा का पूरा पीआर मैनेजमेंट किया गया कि हम विश्वगुरु हैं, ये जो सरासर झूठ स्थापित करने के लिए दिन रात मशीनरी चली, इसका सीधा सीधा संबंध ये दो बातों से है कि एक तो झूठ को किस तरह से आप नीचे तक फैलाते हैं और दूसरा 2024 की तैयारी के लिए आप ये सारे इवेंट हमारे पैसे से ही करते हैं। ये पैसा भारतीय नागरिकों का है जो मोदी जी सिडनी में खर्च कर रहे थे। यह बात याद दिलानी बहुत जरूरी है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
देखिए, इस मुद्दे पर मेरा पंच क्या है। सारी कवायद प्रधानमंत्री Narendra Modi को एक रॉक स्टार की तरह ईश्वर तुल्य लार्जर देन लाइफ इमेज पेश करना। इस मुद्दे पर गौर कीजिए जो मैं कहने जा रहा हूं। देश की जनता को क्या बतलाया जाएगा कि प्रधानमंत्री विदेश में एक रैली को संबोधित कर रहे हैं। यह बात अलग है कि जितने लोग बैठे हैं सब स्पॉन्सर्ड हैं, उनमें से एक भी NRI भक्त जो है भारत में आके पैसे नहीं लगाने वाला है, कोई नहीं छोड़ेगा वहां पे। मगर यह बतलाया जाएगा कि देखो प्रधानमंत्री बोल रहे हैं और ऑडियंस में कौन बैठा है, ऑस्ट्रेलिया का प्रधानमंत्री उन्हें सुन रहा है, जो उन्हें बॉस बता रहा है। और 22 जून को जो बाइडेन, जो कि दुनिया का सबसे ताकतवर आदमी है, वो मोदी जी को सुन रहा है। कहने को यह सिर्फ एक आयोजन है, मगर उससे लार्जर देन लाइफ पेश किया जाएगा। जनता से बेशक यह छुपा दिया जाएगा कि प्रधानमंत्री के जाने के कुछ दिनों पहले धार्मिक आजादी पर वहां के विदेश मंत्रालय ने, अमेरिकी विदेश मंत्रालय ने भारत पर करारा हमला बोला है। इसका जवाब किसी के पास नहीं है। क्या है इस खबर का पंच, उर्मिलेश जी बताएं।
देखिए, मोदी जी की अपनी स्टाइल है और ये स्टाइल उन्होंने पूरे अपने पार्टी में, अपनी सरकार में स्थापित कर दी है कि उनके सिवा इस शासन में कोई और नहीं है। रोड शो जैसे उनका होता है चुनाव में, वैसे ये जो मेगा शोज हैं ये केवल देश की जनता को ये दिखाने के लिए हैं कि मोदी जी जैसा कोई और नहीं है। सवाल यह है कि ऑस्ट्रेलिया में इतना पैसा खर्च करके ये सब आयोजन हुआ, ऑस्ट्रेलिया के किसी अखबार ने, किसी टेलीविज़न ने, अखबारों में एक आध जगह छोटी खबर आई, लेकिन टेलीविज़न ने तो कहीं नहीं दिया। मैं ऑस्ट्रेलिया के टेलीविज़न देखता रहा, कोशिश करता रहा कि कहीं तो दिखे, कहीं नहीं। तो कहाँ दिखाया गया? केवल टीवीपुरम में, यानी भारत के जो चैनल हैं सिर्फ वहां, क्योंकि प्रोपेगेंडा का वो एक औजार, एक टूलकिट की तरह है कि लोगों को बताया जा सके कि देखिए ऑस्ट्रेलिया में हमारी कितनी पकड़ है, कितना हमारा, हमारी पॉपुलैरिटी है। ये टोटल मोबिलाइजेशन है इलेक्शन के लिए।
मुद्दा तो यही होना चाहिए था ना उर्मिलेश जी कि ये जो तमाम एनआरआईज वहां जुट रहे हैं, इतना पैसा खर्च किया जा रहा है, ये पैसा कहां से खर्च हो रहा है? हाँ, ये कोई गुप्त चुनावी चंदा है जिसका कोई, किसकी कोई जवाबदेही नहीं है? क्या वो यहां पहुंच रहा है, लोगों को जो वहां लाया जा रहा है? और सबसे बड़ी बात, ये तो सिर्फ एक चुनावी रैली है, उसे आपने देश के संविधान के स्वाभिमान के साथ जोड़ दिया। मतलब जिसे कहते हैं ना, इस देश में कल्पना से भी विचित्र हो रहा है हमारे प्रचार तंत्र में।
देखिए, अगर कोई अपोजिशन लीडर इसका एक बटा सौ आयोजन भी कहीं कर दे, उस पर तुरंत ईडी और सीबीआई को लगा दिया जाएगा कि ये खर्च, इनकम टैक्स को लगा दिया जाएगा कि भाई ये खर्चा कहाँ हुआ। कल की बात है, कल एक आम आदमी पार्टी के नेता हैं संजय सिंह। आमतौर पे आम आदमी पार्टी के अंदर उनकी इमेज ठीक ठाक है, वो सरकारी पद पर भी नहीं रहे हैं। अभी उनको उनको फंसाने की कोशिश की गई थी शराब घोटाले में, बिना सरकारी पद पर रहे हुए।
हम्म।
कल पता चला कि उनके तीन सहकर्मियों पर ईडी का छापा पड़ गया। क्यों पड़ गया? क्योंकि हाल के दिनों में वो बहुत एक्टिव हैं। अपोजिशन की यूनिटी को लेकर आम आदमी पार्टी में वो एक ऐसी आवाज़ है जो Arvind Kejriwal और अन्य नेताओं से थोड़ी अलग राय रखते हैं।
हम्म। हम्म।
उनका मानना है कि एक ब्रॉडर यूनिटी होनी चाहिए। तो उनको डैमेज करने के लिए तुरंत एक छापा पड़ गया।
ठीक है।
हमारा ये कहना है कि भारतीय जनता पार्टी इस बात से बिल्कुल बेफिक्र है या हमारे प्रधानमंत्री जी हमारे अन्य लोग बेफिक्र हैं वो चाहे जितना पैसा खर्च हो जाए उनके आयोजनों पर कोई किसी को चिंता नहीं है क्योंकि सरकार अपने हाथ में है लेकिन दूसरों के लिए फांसी लगवा देंगे।
बिल्कुल। भाषा एक बात बताएँ मुझे तो क्या ये माना जाए कि अब जैसे मैंने कहा ना एक लार्जर देन लाइफ इमेज पेश करना Modi जी की कि देखो उनके ऑडियंस में अमेरिकी राष्ट्रपति बैठे हैं और दूसरी तरफ़ जनवरी से राम मंदिर के कपाट खुलने वाले हैं। क्या आपको लगता है कि अब ये दो अहम मैस्कुलिन बहुत ही जैसे कहते हैं सैन्य छवि वाला जो पूरा प्रोपेगेंडा किया ये दो धारी तलवार एक तरह से अब उनकी राजनीति का हिस्सा होने वाले हैं?
होने वाले नहीं, मुझे लगता है कि हो गए हैं।
हम्म।
और ऐसा भी नहीं कि पहली बार है। देखिए, मुझे लगता है कि दुनिया में जितने लीडर्स हैं, विश्व गुरुओं जिनको आप कहिए, जो पावरफुल इकोनॉमी के हैं, कंट्रीज़ के हैं, किसी भी जगह बाइडन दुनिया में कहीं जाएँ, इस तरह की फ़ैन फॉलोइंग का आयोजन नहीं करते।
हम्म।
अमरीकी राष्ट्रपति से लेकर रूस के राष्ट्रपति से लेकर सब, मैंने पूरा खंगाला बहुत डिटेल में जाके इसकी आ, कोशिश किया पकड़ने की कि ये बीमारी लगी भारत को तो लगी कहाँ से, Modi जी को ये बीमारी कहाँ लगी।
हम्म हम्म।
दुनिया का कोई भी राष्ट्रपति भारत भी आता है तो ऐसा नहीं होता कि चार्टर्ड प्लेन से आ, उसके लोग आ रहे हों, लोग जमे हों, अलग से आयोजन करना पड़े। मुझे लगता है कि ये बीमारी मेड इन इंडिया है, मेड बाय Modi जी है।
हम्म।
ये जो खास तौर से एक इमेज बनाना कि दुनिया में, मतलब ये एक इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स है।
हम्म।
देखिए, आप अगर इसको साइकोलॉजिकल अध्ययन करिए तो ये है कि हम बहुत नीचे थे, हम दबाए हुए थे, हम पिछड़े हुए थे, हम अब दुनिया को दिखा रहे हैं, विश्व गुरु बन रहे हैं।
हम्म।
अरे विश्व गुरु तो चीन है जो दुनिया भर में अपना कारोबार कर रहा है, जिसके बिना एक दुनिया का देश नहीं चल सकता।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आप देखिए, ये जो झूठ रचा गया कि आप जब फोटो होती है जी सेवन में, आप शर्त लगाती हूँ अभिसार, किसी भी से पूछिए, आधे लोगों को ये समझ ही नहीं आएगा कि भारत जी सेवन का मेंबर नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
वो जी सेवन में जो गए थे हिरोशिमा में Modi जी, नौ देश थे जिसमें छोटे छोटे पापुआ न्यू गिनी था, कुक्स आइलैंड था।
हम्म। हम्म। नहीं भाषा हम तो हम तो इस देश में रह रहे हैं जहाँ हम अगर G20 की अध्यक्षता करते हैं तो उसे विश्व गुरु बना दिया जाता है भारत को जबकि पिछली बार इंडोनेशिया उसकी
तो ये जो इमेज है ना, तो हम विश्व, तो मुझ, तो ये देखिए,
इंडोनेशिया
अध्यक्षता कर रहा था।
नहीं नहीं, मुझे लग रहा है कि ये जो समझना हमें जरूरी है कि ये जो झूठ है ये सौ फीसदी झूठ है।
हम्म।
इस झूठ को इतना प्रचारित करके अल्टीमेट सच में तब्दील कर दिया, क्योंकि उनको ये कॉम्प्लेक्स है कि Rahul Gandhi की जो छवि है, जब वो जाते हैं तो एक इंटेलेक्चुअल छवि होती है, जब लोग सुनते हैं तो इंटेलेक्चुअल छवि होती है।
ठीक। हम्म। हम्म।
तो आप देखिए बेंगलोर और कर्नाटक वाली हार गई पानी पीने और अब यहाँ पे
ठीक है। हाँ मुझे हाँ बिल्कुल
और और देखिए एक,
विश्व गुरु में आ गए।
एक अहम बात यहाँ हाँ।
एक, एक बात जोड़ दें इनकी बात में कि G20 श्रीनगर में जो इतना बड़ा आयोजन हुआ जिसका इतना प्रचार किया जा रहा है कि अद्भुत है अद्भुत है।
हाँ। हम्म।
भाई उसमें इजिप्ट आपको याद है इजिप्ट के प्रेसिडेंट को हमने बुलाया था 26 जनवरी को अपना राष्ट्रीय मेहमान घोषित किया था बहुत ही अवभगत हुई थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उस उनको बुलाने के लिए भी काफ़ी प्रयास किया गया था और वो इजिप्ट नहीं आया इस बार।
हम्म। हम्म।
हमारे श्रीनगर में आया नहीं इजिप्ट।
हम्म।
ये कितना बड़ा कितने कैसी कारीगरी आपके पास है?
हम्म।
क्या आप कहते हैं कि आपके प्रभाव में पूरा विश्व है लेकिन आप जिसको गणतंत्र दिवस पर अपना मुख्य अतिथि बनाते हैं वो देश जो है अपना नुमाइंदा नहीं भेजता G20 की मीटिंग में और आप कह रहे हैं कि आपका दबदबा पूरी दुनिया में है आप विश्व गुरु बन गए हैं।
ठीक है। हम्म हम्म ठीक है।
तो एक तो ये है। दूसरी बात कि ये जो NRI के ज़रिए जो मोबिलाइजेशन की बात है देखिए इसके पीछे असल कहानी पैसा है।
हम्म।
क्योंकि NRI जो हैं वो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आ, उनका पैसा उनका उनका धनी होना आ, हमें अच्छा नहीं लगता बिल्कुल अच्छा लगता है। लेकिन एक वैचारिक जो स्थिति है ना खासकर कुछ प्रदेशों के NRIs की जो जो काफ़ी हाँ हाँ तो इन तो इन लोगों को मोबिलाइज जिस तरह से किया जाता है और उनके पैसे का भरपूर इस्तेमाल
हम्म, हम्म, हम्म। यहाँ साफ कह दीजिए, गुजरात से गए, गुजरात से सोलह हजार से अधिक लोग गए हैं सिडनी में।
हम्म।
अपने देश की आम जनता को भुलावे में डालने के लिए बेवकूफ़ बनाने के लिए ताकि वो अपने रियल इश्यूज़ से उनका ध्यान हट जाए और लोगों को लगे सचमुच
रियल इश्यूज़ से ध्यान हट जाए और कर्नाटक में जो हार हुई है उससे ध्यान हट जाए।
हाँ, उससे उससे भी ध्यान हट जाए।
मैं एक और चीज़ मैं मैं जो ये कह रहा हूँ ना कि इससे राजनीतिक मुद्दा क्यों बनाया जा रहा है मसलन जो अडानी जी का चैनल है जो अब Modi जी का पसंदीदा चैनल हो गया है उनका सर्वे आ गया है और वो सर्वे ये कहता है कि प्रधानमंत्री Modi जी के नेतृत्व में देश का नाम और मान जो है वो
उसमें सर्वे आ गया। <laughs>
जी
अंतर्राष्ट्रीय तौर पर बढ़ा है।
बढ़ा है।
पचपन फ़ीसदी लोग ऐसा मानते हैं।
हाँ।
यानी कि एक तरह से वो टूल किट की ज़मीन तैयार की जा रही है।
हम्म।
इसीलिए मैं कहता हूँ ये एक तरह से डबल एज जिसे कहते हैं वार होने वाला है। प्रधानमंत्री Narendra Modi की वो इमेज और राम मंदिर और इन्हें लगता है कि ये अभेद्य हथियार है।
और देखिए हाँ, और इसके लिए जिस तरह से पूरी बेशर्म ढंग से मीडिया में प्ले है, NDTV का आपने जिक्र किया, NDTV में जिस तरह से प्रोग्राम फोर्स किया गया था कि Modi जी महिलाओं की बहुत परवाह करते हैं, वहां एक महिला हाथ जोड़ रही थी, पैर छू रही थी, उसके बाद वो प्रोग्राम जरूर देखना चाहिए कि उसके आधार पर एक पत्रकार का इस्तीफा भी हुआ, तमाम चीजें हैं, लेकिन इसने जिस तरह से मीडिया को एक टूल किट दिया, सुबह से शाम तक Modi is the boss वाला कहानी चली, ऑटोग्राफ वाली कहानी चली, मुझे लगता है ये खाली आखिरी सूत्र है, क्योंकि इनको बड़े पैमाने पर अभिसार कर्नाटक की हार के बाद ये आकलन हो गया है कि Modi जी की लोकप्रियता गिर रही है।
हम्म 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 हम्म। अच्छा मैं एक बहुत त्वरित रिएक्शन लेता हूँ। क्या यह अल्टीमेटली बैकफायर करेगा? जनता कितनी अंधभक्त कितनी ब्रेन वॉश हो सकती है? दोनों से मैं बहुत छोटा रिएक्शन लूँगा।
देखिए जहाँ तक मैं समझता हूँ कि भारत के वे प्रदेश जो काफ़ी समझदारी जहाँ है जहाँ शिक्षा है, खासकर दक्षिण के, वहाँ इसका तो बिल्कुल उल्टा असर पड़ेगा।
यानी कि दक्षिण पर असर नहीं पड़ेगा, मगर काउ बेल्ट गुजरात, ठीक है।
लेकिन लेकिन गुजरात और उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश और गुजरात, ये दो विशाल प्रदेश
हम्म। आप बताइए भाषा
देखिए, मेरा
हैं।
भाषा।
मानना मेरा मानना है कि एक हथियार एक स्टेज तक ही इस्तेमाल हो सकता है।
हम्म।
ये टूल किट इनका बहुत समय से चल रहा है और अब धीरे धीरे मुझे लग रहा है, सिर्फ मैं ये बात नहीं कर रही कि उत्तर प्रदेश और गुजरात, उत्तर भारत के और राज्य भी हैं जिनमें चुनाव भी होना है और शायद यहाँ पर उस तरह से असर नहीं होगा Modi की छवि का।
हम्म। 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 आप ये कह एक मिनट भाषा, आप ये कह रही हैं कि अगर एमपी राजस्थान छत्तीसगढ़ में अगर झटका लगता है BJP को तो ये टूल किट हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा।
एमपी राजस्थान जी नहीं, खत्म नहीं होगा। Modi जी फिर कोई और नया टूल किट निकालेंगे,
इसके अलावा देखिए
हाँ।
लेकिन उसके बाद राम मंदिर जी हमारे
ठीक है, हाँ
देखिए
पास हैं
हाँ
भारतीय जनता पार्टी और Narendra
और जी ट्वेंटी है।
हाँ हाँ।
Modi जी, Amit Shah जी के पास हिंदुत्व और इस तरह का NRIs वगैरह के जरिए मोबिलाइजेशन, इसके अलावा और कोई टूल किट नहीं है।
ठीक है
विकास के मामले में भारतीय जनता पार्टी की जितनी सरकारें हैं, डेवलपमेंट के मामले में सारी बहुत खराब परफॉर्मेंस है। इस देश में वेल जो बेस्ट परफॉर्मिंग गवर्नमेंट्स हैं वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अपने आंकड़ों के मुताबिक वो तमिलनाडु हैं, केरल हैं, और भारतीय जनता पार्टी रूल्ड स्टेट्स में केवल एक स्टेट है, दैट इज कॉल्ड गोवा.
ठीक है। हम्म चलिए ठीक है ठीक है।
इसके अलावा कहीं इनकी सरकारें परफॉर्म नहीं कर पा रही हैं।
चलिए अब हम रुख करते हैं अपने तीसरे मुद्दे का, और बहुत अहम मुद्दा है। 2000 रुपए का नोट अब वो वापस हो रहा है। 30 सितंबर तक आप बैंक्स में वापस कर सकते हैं। 30 सितंबर के बाद आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जाना पड़ेगा। ये तमाम चीजें हैं, मगर याद कीजिए 2016 में जब Modi जी आए थे रात को 8 बजे मित्रों बोलते हुए, तब उन्होंने क्या कहा था कि ये जो कदम है भ्रष्टाचार पर सर्जिकल स्ट्राइक है। फिर इनका पूरा एक टूल किट लग गया था, पापा की परियाँ और अन्य जो पत्रकार हैं कि 2000 रुपए के नोट के अंदर चिप हैं। अब वही 2000 रुपए का नोट भ्रष्टाचार पर एक शाप सा बन गया है, यानी कि अब वो जो हटाया जा रहा है वो भी सर्जिकल स्ट्राइक है। ये हो क्या रहा है, इसके पीछे का क्या है खेल, क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएँगी भाषा।
अभिसार, मुझे लगता है कि ये 2024 की तैयारी है Modi जी की, जिसे पापा की परियाँ बता रही हैं कि ये फाइनल स्ट्राइक है करप्शन पर, लेकिन इसने जो अर्थव्यवस्था पर चोट लगाई है, जिस तरह से तकरीबन 11% करेंसी बाहर होगी, उसका खामियाजा हमें और आपको बहुत बड़े पैमाने पर भुगतना पड़ेगा। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि करप्शन के मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से एक्सपोज्ड हो गई है। इसकी कोई रणनीति नहीं है, विश्वास नहीं किया जा सकता इनके एक भी शब्द पर। क्यों? जैसे मैंने कहा, पहले आप जिस जंतु या जिस प्रतीक को लेकर आते हैं, जो आप कहते हैं कि सर्जिकल स्ट्राइक है करप्शन पर, 7 साल बाद उसे हटाना सर्जिकल स्ट्राइक हो जाता है करप्शन पर। जनता को आपने समझ क्या रखा है, और क्या यह बात जनता को समझ नहीं आ रही? उर्मिलेश जी, क्या है इस मुद्दे पर आपका पंच?
देखिए, Modi सरकार अब तक अगर उदाहरण आप देखें तो उनके जो आर्थिक मुद्दों पर फैसले होते हैं वो ऐसे लोगों के सजेशंस पर होते हैं जिनको अर्थशास्त्र की गंभीर जानकारी नहीं है। नोटबंदी जो हुई थी 2016 में, लोग बताते हैं कि वो भी पुणे में और कुछ अन्य जगहों पर बैठे या नागपुर में बैठे कुछ लोगों की सलाह पर हुई थी। उसमें कोई गंभीर अर्थशास्त्री प्रधानमंत्री कार्यालय का भी इन्वॉल्व नहीं था, कोई बड़ा एडवाइजर इन्वॉल्व नहीं था। ये जो 2000 रुपए का फिर से इसके चलन को बंद करने का फैसला हुआ है, लोग बताते हैं इसके पीछे भी कोई गंभीर अर्थशास्त्री की सलाह नहीं है। ये राजनीतिक लोगों की सलाह है कि इससे विपक्ष के पास जो पैसा जमा है वो 2024 से पहले ही आप खत्म कर डालेंगे, तो ये कारण बताया जा रहा है।
भाषा 2016 का मकसद हम सब जानते हैं कि BSP और समाजवादी पार्टी के जो आर्थिक रीढ़ है उसे पूरी तरह से तोड़ना।
जी।
आ, Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा शुरू हुई, ज़ाहिर सी बात है उसके पीछे भी उसका भी एक आर्थिक पहलू है। क्या उसे सोचकर और या Congress पर इस बार निशाना साधकर इसे लिया गया है, ये फैसला ये फैसला उठाया गया है?
देखिए, ये बहुत साफ है, मैं उर्मिलेश जी की बात से आधा जो उन्होंने पंच में बात रखी, आधा सहमत हूं और आधा असहमत हूं। ये शुद्ध रूप से राजनीतिक फैसला है जो भारतीय जनता पार्टी को फायदा पहुंचाने के लिए किया गया है, ताकि बाकी तमाम जगहों पे जो रिसोर्सेज हैं, सिर्फ राजनीतिक पार्टियां ही नहीं, जो चंदा देते हैं, जो सपोर्ट देते हैं, भारत जोड़ो यात्रा सहित अनगिनत कर्नाटक की जीत एक बहुत बड़ा फैसला है। और मैं यहां दर्शकों को यह भी बताना चाहूंगी कि इस फैसले से 11 बिलियन 90 करोड़ 50 लाख बीस हजार रुपए हमारे कूड़े में गए। मतलब आप सोचिए, छोटी मोटी चपत नहीं है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था बहुत ही खराब स्थिति में है। सारे फैक्टर्स जो इंपॉर्टेंट हैं, इंडस्ट्री है, वो बैठ रही है, आप नए रोजगार नहीं दे पा रहे हैं। ऐसे में ये जो फैसला है ये आम भारतीय नागरिक के लिए तो नुकसानदेह है, लेकिन दूसरी तरफ जो राजनीतिक मास्टर्स हैं, जो विपक्ष है, क्योंकि देश की संसद का जो उद्घाटन है उसमें पहली बार ये ऐतिहासिक परिघटना होने जा रही है कि 19 विपक्षी दल बाहर हैं, तो उनको किस तरह से घेरा जाए, उनके इकोनॉमिक रिसोर्सेज को, ताकि 2024 में सिर्फ Modi जी और Modi जी हों।
हम्म ठीक है, अब ठीक है, आप जानते हैं उर्मिलेश, इसका एक और पहलू क्या है, ये जो हम फैसला बार बार ले रहे हैं, जिस तरह से हम अपनी करेंसी, हमारी मुद्रा के साथ मजाक कर रहे हैं, मैं मजाक शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं, आप मुझे बताइए अंतर्राष्ट्रीय तौर पर भारतीय मुद्रा की क्या विश्वसनीयता रह जाएगी अगर आप सात सात साल में इस तरह का फैसला करें?
अपने विम्स एंड फैंसीज पर इस तरह से फैसला करें? मुझे लगता है कि यह सर्जिकल स्ट्राइक काले धन पर नहीं है, यह सर्जिकल स्ट्राइक भारतीय मुद्रा पर है।
देखिए, अगर अगर शुरू में ये कहा गया था 2016 में नोटबंदी के समय कि ये तीन चीज़ें करेगा, एक तो भ्रष्टाचार ख़त्म करेगा, दूसरा काला धन पर ये बहुत बड़ा हमला है, और तीसरा डिजिटल इंडिया की शुरुआत को, डिजिटल डिजिटल इंडिया को स्ट्रेंथन करेगा। क्या ये तीनों हुई? मुझे लगता है कि अगर कोई गंभीर अध्ययन किया जाए इस पर तो ये तीनों काम नहीं हुए हैं।
हम्म
डिजिटल इंडिया की जो प्रोसेस है जो चल रही है, और आज से नहीं, राजीव गांधी के ज़माने से जो एक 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 धीरे धीरे चीज़ें आगे बढ़ी थी, मनमोहन सिंह के समय भी आगे बढ़ी थी, वो उसी प्रोसेस में है। ऐसा नहीं है कि उसमें एक्सेलरेट कर दिया है किसी ने।
हम्म
तो आज भी आप दुकान पे जाइए, कहीं आप बोलेगा कि पैसा नहीं है, अरे आप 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 वो नहीं कर सकते, मशीन से पैसा नहीं दे सकते, आप कैश लेकर आइए, ये आम आदमी देख रहा है। ये जो नोटबंदी थी उसने एक तो कबाड़ा किया, कबाड़ा ये किया कि कोई आपका गोल पूरा, आप, आपका जो टारगेट था वो पूरा नहीं हुआ।
हम्म हम्म कम से कम काला धन और करप्शन के मोर्चे पे तो बिल्कुल नहीं हुआ।
इसके जरिए एग्जैक्टली नहीं हुआ।
हाँ, क्योंकि आरबीआई ने, मैं ये कह रही हूँ कि आरबीआई ने, उर्मिलेश जी, आरबीआई ने बकायदा आंकड़ा जारी किया कि जितना पैसा रन कर रहा था तकरीबन सारा वापस आ गया, यानी यस
और ये जो 2000 रुपए ना नहीं 99.3 परसेंट के आसपास आ गया। और आज की तारीख में आप देखिए 2000 रुपए के नोटों को लेकर जो ये हो रहा है, यह भी आप पाएंगे कि ये लगभग सारा का सारा चला जाएगा।
जी।
मैं
तो क्या इसका
और देश की
मैं एक चीज भाषा
पर्पस
जन, मैं एक,
भाषा मैं मैं
क्या है?
एक चीज खाली जिक्र करना चाहूंगी कि बहुत समय से ये अभी फैसला हुआ है, पिछले छह महीने से आप उठा के देख लीजिए, आम भारतीय नागरिक को 2000 के नोट पर विश्वास नहीं था।
अंत में
ये चर्चा नीचे तक थी,
हम्म हम्म
चली चली आ रही थी,
चली आ रही थी कि ये वापस होने वाला, तो यानी नागरिक को सरकार पे।
तो सोचिए ना, आम भारतीय को हमारे नोट पर विश्वास नहीं, अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी को हमारे नोट पर विश्वास नहीं। मैं एक और चीज कहना चाहता हूं, सिर्फ इसलिए कि आपको अपने राजनीतिक उद्देश्यों की पूर्ति करना है, ये अपने आप में कैसी आपराधिक सोच है कि आप देश की इकोनॉमी की ऐसी तैसी कर रहे हैं। लोग 2016 में लाइन में लगकर 150 लोग मारे जाते हैं, ये ये हाँ हाँ तो एक सोच क्या बतला रही है कि अपने राजनीतिक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए आम जनता को हम जितना ज्यादा परेशान करें और कोई परवाह नहीं इस बात की।
और वो तो मान लो जाड़ा था, अभी तो गर्मी भयानक है इस समय। बिल्कुल। और आश्चर्यजनक ये है अभिसार कि हमारे यहाँ अपने मुल्क में देश को कमजोर किया जा रहा है, देश के ताने बाने को छिन्न भिन्न किया जा रहा है। मकसद सिर्फ यह है कि केवल पार्टी उनकी मजबूत हो, उसके पास पैसा रहे, उस उनके जो हेडक्वार्टर्स हैं पूरे देश के हर जिले में हेडक्वार्टर बन जाएं, एयर कंडीशन बढ़िया हालत में, उनके इर्द गिर्द जितने बाबा लोग लगे हैं सब वाई जेड कैटेगरी की सुरक्षा पा जाएं। ये चमत्कार है भाई, चमत्कार। ऐसा शासन पूरी दुनिया में कहीं नहीं आप पाएंगे,
और देखिए, हाँ, और भ्रष्टाचार में एक भी भगोड़ा 2014 से Modi जी हैं सरकार में,
हम्म
एक भी नहीं है।
अभी 2023 है, 24 में हम जा रहे हैं, एक भगोड़ा जो हमारा आपका पैसा लेकर अरबों रुपए लेके भागे हुए लोग हैं, एक को वापस तक नहीं ले पाए।
मगर जनता ये समझेगी क्या?
इंडिया की बात में बस इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया उर्मिलेश और भाषा आप दोनों का। आप सबसे मेरी अपील कि इस कार्यक्रम को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं और आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में भी जरूर बताएं। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।